महामुकाबले की शुरुआत हो रही है। दबंग दिल्ली पहली रेड पर आ रहे हैं और कौन आ सकते हैं दबंग दिल्ली से? नवीन एक्सप्रेस के अलावा कोई और हो नहीं सकता। बहुत उम्मीदें हैं नवीन से इस मुकाबले के अंदर। नवीन और Shadloui की जंग ये भी दिलचस्प होगी। नवीन ज्यादातर Shadloui के सामने ही खेलते हैं।
दबंग दिल्ली ने इसी सीजन में दोनों बार पटना पायरेट्स को हराया है। दोनों मैचेस में नवीन नहीं थे, एक में तो जोगिंदर नरवाल भी नहीं थे।
Bonus point, Dabang Delhi.
नवीन ने Final की शुरुआत बोनस लेकर कर दी है। Shadloui अंदर आए हैं, नीरज बाहर गए हैं। लगातार दूसरा touch point नवीन के लिए।
Number 5 out, 1 point, Dabang Delhi.
Defence को ये देखिए अपने ऊपर बुलाया और इनके रिफ्लेक्सेस और स्पीड बहुत ज्यादा तेज हैं। मंजीत को पहली कामयाबी मिली डिफेंस में। दोनों स्टार चल रहे हैं दिल्ली के।
Raider out, 1 point, Dabang Delhi.
चलिए धीरे धीरे वापसी की शुरुआत। दबंग दिल्ली का डिफेंस भी अब अपना खाता खोल चुका है, बढ़िया कर रहा है। 28 पर गए प्रशांत राय की सिंगल थाई ली मंजीत ने और उसके बाद पूरा डिफेंस आ गया।
Half time, change the court.
2 points की लीड है पहले हाफ तक।
पटना का डिफेंस अब हाई लाइन खेल रहा है। राम मेहर कह रहे हैं पीछे हो जाओ, अग्रेसिव मत बनो। ये सुपर रेड हो सकती है,
Bonus plus 2 points, Dabang Delhi.
ये सुपर रेड हो गई है। 3 पॉइंट, एक बोनस और दोनों कॉर्नर साफ कर दिए Vijay मलिक ने।
शुभम शिंदे को सब्स्टिट्यूट के तौर पर भेजा गया और जाने के बाद से उन्होंने दूसरी बड़ी गलती की।
Substitution, 22 out, 6 in.
दिल्ली बोनस दे दिया है, वो कह रहे हैं जाने दो। क्या ऑल आउट अभी दिल्ली दे सकती है या पटना फिर से ऑल आउट डालेगी? दिल्ली ने पटना को ऑल आउट दिया, 2 point की लीड बनेगी।
Bonus point, Patna Pirates, all out, 1 plus 2, 3 points, Dabang Delhi.
तो आखिर तमाम कोशिशों के बावजूद पटना पायरेट्स को All out का सामना करना पड़ा।
Please all in.
बहुत देर से बच रहे थे ऑल आउट से, लेकिन अब सब्स्टिट्यूट कर नहीं सकते, संख्या खत्म हो चुकी है और यहां पर काफी अंदर जाने की कोशिश की थी, कोई चारा नहीं था।
अगर नवीन बिना पॉइंट के गए या बिना बॉक लाइन क्रॉस करके गए तो मैच टाई होगा। व्हाइट लाइन हर हाल में क्रॉस करनी है तो दिल्ली जीत जाएगी। क्या बॉक लाइन क्लियरली क्रॉस कर ली है? अगर हां तो रुकिए, अगर ना तो भी रुकिए। रिव्यू किसी के पास नहीं है।
No review.
Umpire referee चर्चा करेंगे। दबंग दिल्ली VIVO Pro Kabaddi की पहली बार चैंपियन बनी है। 3 बार के चैंपियन पटना पायरेट्स को आखिरी रेड में हराया है।
ये पूरे सीजन की मेहनत को साकार होते देखना उसका एक सुखद एहसास का वक्त है। दबंग दिल्ली ने अद्भुत प्रदर्शन किया है और सबसे बड़ी बात, पहली बार खिताब जीता दबंग दिल्ली ने।